नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आशा करती हूँ कि आप लोग ठीक होंगे। तो चलिए देर ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए, मेरा पहला ट्रिक लेगी से है। तो क्या होता है कि अक्सर लेगी हम जब भी पहनते हैं, नहाते समय भी अगर हमारा पैर गीला रहता है तो हम लेगी को पहन नहीं पाते हैं। तो फ्रेंड्स, ये ट्रिक आप ज़रूर आजमाइए। तो देखिए, इसके लिए हमें एक पन्नी लेना है। पन्नी को हमें, आप कैसे भी पन्नी ले लीजिए, पन्नी को हमें पैर में पहनना है। और पह पैर में पहनने के बाद अगर आप इसको इस तरह से लेगीज को अगर आप पैरों में पहनेंगे तो ये पन्नी के सहारे लेगीज को बहुत आराम से आप पहन पाएंगे और बहुत इजी तरीके से पहन लेंगे। बहुत जल्दी ये पैरों में से ऊपर चला जाता है। बहुत इजी तरीके से ये लेगीज आप पहन लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये इस तरह भी आप ये नुस्खा अगर आप आजमाएंगे ना तो बहुत इजी और बहुत आसान तरीका है। इस तरह का आप ट्रिक ज़रूर आजमाइए। तो फ्रेंड्स, ये आइडिया कैसा लगा? आइडिया अच्छा लगे तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। चलते हैं नेक्स्ट आइडिया की तरफ। नेक्स्ट आइडिया मेरा ये चूड़ी से है। तो देखिए क्या होता है ना कि अक्सर जब भी हम चूड़ी कभी हमें टाइट रहता है, टाइट चूड़ी आ भी जाती है तो हमें पहनने में बहुत प्रॉब्लम होता है, हम पहन नहीं पाते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना है, तो देखिए हम वैसलीन हो या थोड़ा बहुत क्रीम वगैरह, बॉडी लोशन आपके पास है तो जो भी आप थोड़ा बहुत इसको हाथ में लगा लीजिए। और लगाने के बाद अगर आप चूड़ी पहन रहे हैं तो ये बहुत आराम से आपकी चूड़ी हाथों में चली जाएगी, बहुत इजी तरीके से। तो फ्रेंड्स, ये आइडिया कैसा लगा? आइडिया अच्छा लगे तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए। चलते हैं नेक्स्ट आइडिया। देखिए मेरा ये छाता से है। तो क्या होता है, अक्सर हम जब भी छाता यूज़ तो कर लेते हैं, लेकिन बारिश का मौसम जब भी ख़त्म हो जाता है ना तो हम छाते को ऐसे उठा के रख देते हैं। हम इतना ध्यान नहीं देते हैं छाते को। जब भी बारिश का मौसम रहेगा जब भी हम ध्यान देते हैं। तो इसमें अक्सर क्या होता है कि हम छाते को रख तो देते हैं लेकिन ध्यान नहीं देते हैं। तो हमें करना क्या है, देखिए इस तरह से आपके पास कोई भी पाउडर है, इसको इस तरह जब भी आप छाता को रखते हैं ना बारिश ख़त्म होने के बाद, तो इस तरह आप पाउडर इस छाते के ऊपर डालिए और इस तरह इस पे पाउडर को लगा के आप इसको छाते को तभी रखिए। क्योंकि इस तरह जब भी हम छाता नहीं रखते हैं ना तो वो क्या है, सीलनपन से छाते में वाइट वाइट सी फफूंदी सी हो जाती है और छाते में स्मेल भी आने लगता है, तो अच्छा सा नहीं लगता है। क्योंकि जब बारिश होती है जब भी हमें छाता यूज करना होता है। तो फ्रेंड्स, इस तरह से आप अगर रखेंगे ना तो आपका छाता अच्छा भी रहेगा और छाते में से खुशबू भी आएगा, स्मेल भी नहीं आएगा। तो ये आइडिया कैसा लगा आप सभी को? चलते हैं नेक्स्ट आइडिया की तरफ। नेक्स्ट आइडिया देखिए, ये चीनी है। तो चीनी में क्या होता है अक्सर कि जब भी हम चीनी रख देते हैं तो कभी-कभी चीनी में से हम उतना चीनी यूज नहीं करते हैं, तो चीनी में से हल्का सा जैसे स्मेल से भी आने लगती है, महकने लगता है चीनी, और इसमें छोटी-छोटी चींटियाँ से भी आने लगती हैं। तो इसके लिए देखिए सबसे अच्छा ट्रिक है, हमने ये लौंग लिया है और एक दो मैंने ये काली मिर्ची ले लिया है और एक छोटी इलायची। इसको आप चीनी में डाल के रख देंगे ना तो आपकी चीनी में से खुशबू भी आएगी और आपकी चीनी में चींटी वगैरह और स्मेल नहीं आएगा और खुशबू अच्छा आएगा। तो ये ट्रिक आप सभी को कैसा लगा? चलते हैं नेक्स्ट आइडिया की तरफ। देखिए ये नेक्स्ट आइडिया, ये हमारा ये जो फिनाइल होता है, ये कपूर जो हम कपड़े वगैरह में रखते हैं, ये मैंने लिया हुआ है। तो क्या होता है ना कि हम जब भी ले आते हैं कपड़े वगैरह में रखने के लिए तो हमें सोचना पड़ता है कि हम इसको कैसे रखें। तो देखिए हम तो ऐसे रखते हैं इसको कि इसका हम पैकेट तो खोलते नहीं हैं ना, मैं किसी कपड़े में इसको गीठा लगा के रखती हूँ। मैं ये पिन ले ली हूँ। देखिए मैं देखिए मैं ये पिन के सहारे में इस तरह सारे पन्ने में इस तरह होल सा कर दूँगी। इस तरह मैं होल करके और मैं अपने मुझे जहाँ दीवान वगैरह में रखना पड़ता है मैं इस तरह रख देती हूँ और इसकी खुशबू भी अच्छा आता है। और आपके अलमारी में और दीवान में आप कहीं भी रख रहे हैं तो कीड़े वगैरह इसमें नहीं आते हैं। तो देखिए आप अगर इसी तरह से ट्रिक आजमाएंगे ना तो ये ट्रिक बहुत ही अच्छा है। आपको ना डिब्बे की ज़रूरत पड़ेगी ना आपको छोटा मोटा कपड़े में गेठा लगा के रखने की ज़रूरत पड़ेगी। तो फ्रेंड्स उम्मीद करती हूँ कि आइडिया आप सभी को पसंद आएगा। तो देखिए नेक्स्ट आइडिया मेरा ये है, ब्लाउज़ से है। तो क्या होता है ना कि कभी-कभी हमें हमारा ब्लाउज कभी छोटा या बड़ा हो ही जाता है, शरीर थोड़ा डाउन हो जाता है, तो हम क्या करते हैं अक्सर कि हम कोई सा पिन ले लेते हैं तो हम नीचे से आल पिन लगा के इसको टाइट कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरह ये नुस्खा आप ना आजमाइए तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि इस तरह से जब भी हम करते हैं ना तो हमारा ये ब्लाउज फटने का डर रहता है। देखिए जिस तरह मैं लगा के दिखा रही हूँ आपको फ़िलहाल, इस तरह से आप ना ही करें तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि हम लगा तो लेते हैं इस तरह, लेकिन क्या है ना कि हमारा ब्लाउज यहाँ से जब टाइट होता है तो फटने का डर हो जाता है यहाँ से ब्लाउज। तो इस तरह ना लगाएं। तो देखिए मैं अलग ट्रिक बता रही हूँ आपको। आप ही को जब भी टाइट करना है तो आप नीचे से पिन को लगाइए इस तरह, जिस तरह मैं लगा रही हूँ इस तरह से आप लगाएंगे पिन को तो आपका बिल्कुल ये देखिए बिल्कुल ये हुक का काम करेगा। तो देखिए बिल्कुल हुक बन गया आपका, इसमें फंसा लीजिए, आपका ब्लाउज नहीं पटे फटेगा और सेफ्टी भी रहेगा। तो फ्रेंड्स उम्मीद करती हूँ कि ये भी आइडिया आप सभी को पसंद आए।
तो चलते हैं नेक्स्ट आइडिया मेरा ये है, नमक को लेके है। जो नमकदानी होता है, हम जो डेली यूज, कभी नमक कम हो जाता है तो हम यूज करते हैं। तो क्या होता है, बारिश के मौसम में सीलनपन हो जाता है तो हमारा नमक देखिए निकलता नहीं है। तो इसके लिए मुझे क्या करना है, तो देखिए मैंने इसका कैप खोल लेती हूँ। तो इसमें थोड़ा क्या है ना, हम राइस डाल देंगे, चावल। चावल क्या है ना, ये नमक नमक का जितना इसमें वो है, इसमें नमी है, ये चावल के अंदर चला जाएगा। तो देखिए आपका नमक भी बहुत इजीली तरीके से निकलने लगेगा। और जब भी हम नमक निकालेंगे ना, देखिए बहुत आराम से नमक निकल जाएगा। तो फ्रेंड्स ये आइडिया आप सबको कैसा लगा? आइडिया अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं इसी तरह के नेक्स्ट वीडियो में।